स्वागत है आपका राशिफल टीवी में इससे दाइनिक उलजनों से भी निजात मिल सकती है कई तरह की समस्या भी आपके इर्द गिर्द बनी रहेगी व्यक्तिगत व्यस्तता के चकर में परिवार की जरूरतों को नजर अंदाज ना करेगी क्रोध और आवेश में कई बार बनता काम अंतिन चरण में अटक भी जा सकता है बच्चों के किसी समस्या को सांतिक पूर्ण तरीके से हल निकालने का प्रयास करें इससे उनका मनोबर बढा रहेगा व्यवसाइक नजरिये से ये महीना बहुत ही सुख़द रहेगा प्रभाशाली लोगोर के सानिध्य में कुछ नई जानकारिया हासिर होंगी किसी नए प्रोजेक्ट संबंधी ठोस तथा महत्वपुर्ण नेन लेने में सब्शम रहेगे लेकिन व्यवसाइक स्थल पर आपके उपलबदी अनिवारिक है क्योंकि कर्वचायों के बीच बाद विवार होने की संभावना है घर में सुख शांती भरा पाता परन लहेगा यदा कदा पदि पत्नी के बीच कुछ नौप जोग रह सकती है प्रेमी प्रेविका का भी एक दूसरे प्रति विश्वास बढ़ेगा अकारण ही छूटी छूटी बातों की वज़े से तनाप रह सकता है इसका अजर आपके कारक्षम्ता पर भी पढ़ेगा मेडिटेशन और ध्यान में कुछ समय जरूर लगाए उपाया प्रति दिन भगवान श्री विश्व की विधी विधा से पूजा करे और गुरुबार के दिन किसी मंदिर में जाकर पूजा की सामगरी दान करे भागिशाली रंग है सुनेहरा और भागिशाली अंतर है चौदा इसी तरह आपका रोजका राशिफल देखने के लिए और जीवन सरल बनाने के लिए हमारे विडियो को लाइक करे चैनल को शेर करे और सब्सक्राइब करे